Hello friends, welcome to geography through MCQ series. इस सीरीज के अंदर हम लोग कंप्लीट ज्योग्राफी को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के थ्रू कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। आज की क्लास में नेक्स्ट 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और काफी नए टॉपिक सीखने की कोशिश करेंगे। आज के जो टॉपिक्स होने वाले हैं वो मेनली होने वाले हैं क्लाइमेटोलॉजी के ऊपर। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 के ऊपर। Geostrophic winds are generated when these two forces are balanced with each other. बोले जियोस्ट्रोफिक विंड्स कब जनरेट होती? तो question is about the geostrophic winds. अब जियोस्ट्रोफिक विंड्स क्या होती है उसके पहले आपको समझना पड़ेगा कि फेरल मॉडल कैसे वर्क करता है और फेरल मॉडल के अंदर क्या फ्लॉ है। फेरल मॉडल हम लोगों को क्या बताता है? For example this is earth. Earth में एक साइड में बना रहा हूं, here we have equator, equator is at 0 degrees and here we have poles. Poles कितने पर है? बोले 90 डिग्रीज पर है, लेकिन इनके बीच 30 डिग्रीज भी आता है और इनके बीच में 60 डिग्रीज भी आता है। इक्वेटर पे आपको पता है एयर क्या करती है, राइज करती है। ओके, एयर क्या करती है, राइज करती है, फिर एयर डिफ्लेक्ट करती है, 30 डिग्रीज पर सिंक कर जाती है, फिर 30 डिग्री से 60 डिग्री जाती है, 60 डिग्री पर वो दोबारा राइज करती है, फिर डिफ्लेक्ट करती है और पोल्स पे सिंक करती है, और यहाँ से वो ऐसे जाके अगेन 30 डिग्रीज पर सिंक करती है। अगर इक्वेटर पे सरफेस से एयर राइज कर गई है तो सरफेस पे क्या बन जाएगा, लो प्रेशर बन जाएगा। 30 डिग्रीज पर एयर सिंक कर रही है तो यहां पर सरफेस पे क्या बन जाएगा, तो आप बोलेंगे हाई प्रेशर। 60 डिग्रीज पर अगेन एयर राइज कर रही है तो आप बोलेंगे सरफेस पे बन जाएगा लो प्रेशर। पोल्स पे एयर सिंक कर रही है तो आप बोलेंगे क्या बन जाएगा, हाई प्रेशर। अब इंपॉर्टेंट ये नहीं है, दिस इज फेरल्स मॉडल। ये तो कौन सा मॉडल था, फेरल मॉडल था। फेरल मॉडल ने बताया क्या, बोले ये जो एयर राइज करती है, बोले कहां तक राइज करती है, तो दिस मॉडल सेज कि air rises till here and this line is tropopause. बोले कहां तक एयर राइज कर सकती है, बोले टिल ट्रोपोपॉज। सो फेरल मॉडल बोलता है for example this is equator and this is poles. बोले एयर इक्वेटर पर राइज करती है और पोल्स पे जाने की कोशिश करती है तो पोल्स पे सिंक करती है। इसी टाइप से सेल चल रहा है। This is what Ferrel says, लेकिन फेरल गलत है। एयर राइज तो करती है but not till here, air rises till here only, वहां जाती ऐसे। तो ये जो साइकिल चल रहा है ये काफी शैलो है, इन्होंने काफी इसको बहुत ज्यादा हाइट तक लिया है। तो एयर राइज तो कर रही है लेकिन ट्रोपोपॉज तक नहीं करती है। अब देखते हैं फेरल मॉडल में कमी क्या थी। वैसे आपको पता होगा फेरल ने इन तीन सेल को नाम भी दिया था। इसको उन्होंने क्या नाम दिया था, हेडली। दूसरे सेल को उन्होंने क्या नाम दिया था, फेरल। और तीसरे सेल को उन्होंने क्या नाम दिया था, पोलर। अब ये सेल में क्या प्रॉब्लम थी उसको देखते हैं। अब दोबारा एक और अर्थ बनाते हैं अपन। Again I am drawing an earth, this is again equator at 0 degrees, फिर आता है मेरा 30 degrees, then 60 degrees, then poles, poles is at 90 degrees. Okay, equator पे एयर राइज करेगी, हाँ बिल्कुल करेगी, पर बोले नॉट टिल ट्रोपोपॉज। बोले ये क्या है, बोले लाइन है ट्रोपोपॉज। बोले एयर राइज तो करेगी लेकिन ट्रोपोपॉज तक नहीं, बहुत कम हाइट तक, 500 टू 1000 मीटर्स ओनली राइज करेगी। फिर वहां से वो डिफ्लेक्ट हो जाएगी, 30 डिग्रीज पर सिंक करेगी, सिंक करके 60 डिग्रीज भी जाएगी, 0 डिग्रीज भी जाएगी। अब जब यहां पर जाएगी अगेन एयर राइज करेगी but not till tropopause, till this height only. फिर वो यहां डिफ्लेक्ट करेगी, पोल्स पे सिंक करेगी, फिर यहां जाएगी एंड अगेन 30 डिग्रीज पर सिंक करेगी और फिर पोल से यहां पर आ जाएगी। ऐसा ही चल रहा है। देखा जाए तो इक्वेटर के सरफेस पे है लो प्रेशर, अगर सरफेस पे लो प्रेशर है तो सारी हवा ऊपर इकट्ठी हो गई तो टॉप पे क्या बन गया, हाई प्रेशर।
30 डिग्रीज के अगर सरफेस पे बना हाई प्रेशर, क्यों? क्योंकि एयर सिंक कर रही है, तो टॉप पर क्या बन जाएगा? लो प्रेशर, क्योंकि सारी हवा नीचे गिर गई है। 60 डिग्रीज पर अगर सरफेस पे बना हुआ है लो प्रेशर, तो टॉप पे बनेगा हाई प्रेशर, क्योंकि सारी हवाएँ कहाँ इकट्ठी हो गई? टॉप पे। पोल्स पे अगर सरफेस पे बना है हाई प्रेशर, तो टॉप पे क्या बनेगा? लो प्रेशर। और आप लोगों को यह भी पता है that wind always moves from high pressure to low pressure. और विंड का मतलब मैं पहले ही बता चुका हूं, विंड मतलब यहां पर बात हो रही है हॉरिजॉन्टल मूवमेंट की, not vertical movement. So horizontal movement of air is wind. तो हॉरिजॉन्टल मूवमेंट हमेशा किस डायरेक्शन में होता है? हाई प्रेशर से लो प्रेशर होता है, राइट। इसका मतलब देखना, सरफेस पे तो हवाएं चल रही हैं, कैसे चल रही हैं? पोल से 60 डिग्री जा रही हैं, 30 डिग्री से इक्वेटर भी आ रही है, 60 डिग्री भी जा रही है, और ये आपने फेरल मॉडल में पढ़ा है। But what about this top? देखो टॉप पर भी तो low pressure high pressure low pressure high pressure बना हुआ है, मतलब टॉप पर पे भी विंड चलेगी, टॉप पे भी क्या चलेगी? विंड चलेगी। और उस विंड को जो काफी हाइट पर चल रही है उसको हम बोलेंगे we call it aloft wind. उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Aloft wind. अलूफ्ट विंड को एक और नाम देते हैं, उसको बोलते हैं अपर ट्रोपोस्फेरिक विंड्स, या फिर कुछ बुक्स उसको जेट स्ट्रीम नाम से मेंशन करती है। और यहीं से अलॉफ्ट विंड से एक नया टॉपिक निकल के आता है जिसको हम बोलते हैं जियोस्ट्रोफिक विंड्स। ये मॉडल आप लोगों को क्लियर हुआ। अब जियोस्ट्रोफिक विंड्स क्या होती हैं उसको समझते हैं। ये मॉडल आपको ध्यान रखना है। अब ये मॉडल को मैं यहां पर लेता हूं, देखना। अब ये मॉडल को मैं जियोस्ट्रोफिक विंड्स में यहां पर लेता हूं। जियोस्ट्रोफिक विंड्स में आपको एक चीज समझ में आ गई कि वो काफी हाइट पे चलती है। अब हाइट पर ऑब्स्टेकल नहीं होते, ये भी आपको पता होगा। और विंड हमेशा डिफ्लेक्ट भी होती है। अगर नदर्न हेमिस्फीयर है तो आप लोगों को पता होगा विंड का डिफ्लेक्शन किस साइड में होता है, आपने पहले बेसिक्स में पढ़ा होगा। नदर्न हेमिस्फीयर में wind is always deflected towards right direction. Southern hemisphere में विंड कहां डायरेक्ट डिफ्लेक्ट होती है? Towards left direction. लेकिन हाइट पर लैंड के जैसे बैरियर नहीं है, ऑब्स्टेकल्स नहीं है, तो विंड काफी तेज चलती है। आपने एक और चीज देखा होगा कि जो विंड डिफ्लेक्ट होती है, why the wind is deflected? Because of the Coriolis force, and Coriolis force is function of sine theta. इसका मतलब क्या है कि साइन की सबसे ज्यादा वैल्यू कहां पर होती है? 90 डिग्रीज। मतलब 90 डिग्रीज पर पोल्स के पास कोरियोलिस फोर्स मैक्सिमम होता है, और साइन जीरो की वैल्यू कितनी होती है? जीरो डिग्री पे जीरो, मतलब कोरियोलिस फोर्स मिनिमम कहां पर होता है? इक्वेटर के ऊपर होता है। ये भी आपको बेसिक पता है। मतलब सबसे ज्यादा कोरियोलिस फोर्स कहां लगेगा तो आप बोलोगे पोल्स पे, मतलब वहां पर सबसे ज्यादा डिफ्लेक्शन होगा। चलो अब मैं नदर्न हेमिस्फीयर की बात करता हूं। अब ये मैं कौन सी विंड की बात कर रहा हूं जो काफी हाइट में चल रही है। नदर्न हेमिस्फीयर में विंड ऐसी ले रहा हूं जो काफी हाइट पे चल रही है। विंड की स्पीड जितनी तेज, देखना विंड की स्पीड तेज कब होगी? जब हाई प्रेशर और लो प्रेशर के बीच का डिफरेंस ज्यादा होगा। ये जितना ज्यादा ठंडा होगा और ये जितना ज्यादा गर्म होगा, इनके बीच का डिफरेंस उतना ज्यादा होगा और विंड उतनी स्पीड से मूव करेगी। और इस ठंडे और गर्म के कारण जो हवा पे प्रेशर लग रहा है उसको हम बोलते हैं, we call it pressure gradient force, PGF, pressure gradient force.
अब विंड कैसे मूव करेगी? Wind always move from high pressure to low pressure, wind ऐसे ही चलेगी। और यहां पर मैं अलूफ्ट विंड की बात कर रहा हूं जो काफी हाइट पर चल रही है, लेकिन हाइट पर चल रही है तो विंड डिफ्लेक्ट भी होगी, और वो किस डायरेक्शन में होगी? अगर नॉर्थ हेमिस्फीयर है तो राइट डिफ्लेक्ट होगा, साउथ हेमिस्फीयर है तो लेफ्ट डिफ्लेक्ट होगा। तो अब प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स के कारण देखते हैं विंड में डिफ्लेक्शन कैसे आता है। हम लोग बनाते हैं इक्वेटर से पोल्स तक, राइट। इक्वेटर के टॉप पर अगर आप ध्यान से देखोगे, this is equator, this is pole, south pole, and this is north pole. Okay, this is north pole. अभी मैं नॉर्थ में ही ले लेता हूं विंड। अभी मैं टॉप की बात कर रहा हूं, जो हाइट पर चल रही, जो यहां पर विंड्स चलेंगी। तो देखो इक्वेटर पे हाइट पर क्या बना हुआ है? High pressure. पोल्स पे हाइट पे क्या बना हुआ है? Low pressure. And wind always moves from high pressure to low pressure. So wind ऐसे ही चलेगी, हाँ, क्योंकि this is pressure gradient force. ये क्या है? प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स है, और ये विंड को ऐसे चलाना चाहता है। लेकिन नॉर्थ हेमिस्फीयर है, नॉर्थ हेमिस्फीयर है तो विंड क्या करेगी? डिफ्लेक्ट करेगी। लेकिन देखना विंड कितना डिफ्लेक्ट करेगी, वो पोल्स के पास सबसे ज्यादा डिफ्लेक्ट करेगी, और कितना करेगी? मैक्सिमम। मैक्सिमम मतलब पूरी 90 डिग्रीज तक डिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो देखो अगर वो इक्वेटर के पास है तो शायद विंड थोड़ा सा ही डिफ्लेक्ट करे, मैं उसको अलग पेन से बनाता हूं, दिस इज। अगर वो और ऊपर गई तो विंड और डिफ्लेक्ट करेगी, लेकिन अगर एकदम पोल्स के पास आ गई तो शायद अब विंड ज्यादा डिफ्लेक्ट करेगी। और आपको पता है कि ये विंड डिफ्लेक्ट क्यों हुई? Because of the Coriolis force. और कोरियोलिस फोर्स के कारण ये जो विंड डिफ्लेक्ट हुई, कोरियोलिस फोर्स के कारण ये जो विंड में डिफ्लेक्शन हुआ, सो कोरियोलिस फोर्स विंड पे कहां लगता है? सो अगर विंड ऐसे डायरेक्शन में चल रही है तो Coriolis force is always perpendicular to the direction of wind. तो अगर ये विंड का डायरेक्शन है, this is the direction of wind, then this is the Coriolis force. तो अगर मैंने बोला this is the direction of wind, तो Coriolis force is perpendicular to the wind, ये विंड के, नॉट प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स। तो देखना कोरियोलिस फोर्स के कारण विंड में 90 डिग्रीज डिफ्लेक्शन हुआ, जिसके कारण, जिसके कारण ये पूरा सिस्टम अब कैसा दिखाई देगा, ध्यान से देखना आप लोग, जिसके कारण ये पूरा सिस्टम कैसे दिखाई देगा। High pressure at equator, here we have low pressure at poles. Pressure gradient force के कारण, this is PGF, pressure gradient force. Pressure gradient force के कारण विंड अगर पोल्स के पास जाऊंगा तो बहुत ज्यादा डिफ्लेक्ट हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि पोल्स पर कोरियोलिस फोर्स मैक्सिमम होता है, और जब विंड ज्यादा डिफ्लेक्ट हो जाएगी तो विंड का डायरेक्शन अगर ये है तो इससे बिल्कुल परपेंडिकुलर क्या रहेगा मेरा? कोरियोलिस फोर्स। क्या रहेगा मेरा? Coriolis force. तो देखा जाए so this is pressure gradient force जो ऊपर की तरफ हवा को बुला रहा था, Coriolis force is going towards down और ये चली गई विंड। तो Coriolis force is in perfectly balance with the pressure gradient force, जिसके कारण wind have almost turn to the right 90 degrees to the pressure gradient force, जिसके कारण विंड इक्वेटर से पोल्स जाने की बजाय अर्थ के ऊपर हाइट पे कुछ ऐसे मूव करने लग जाती हैं, and they are almost parallel to the isobars. और इसी विंड्स को हम क्या बोलते हैं? We call them geostrophic winds. अब अगर आपको ये टॉपिक अभी भी समझ में नहीं आया तो एक बार आपको बेसिक्स से कवर करना पड़ेगा, क्योंकि बेसिक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। फिर भी मैंने यहाँ पर कोशिश करी है कि आपको अपर ट्रोपोस्फेरिक विंड्स और जेट स्ट्रीम के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज दे पाऊं। तो आपको पता होगा जियोस्ट्रोफिक विंड्स कब बनती है, तो बोले जियोस्ट्रोफिक विंड्स क्यों बनी?
ये कौन सा फोर्स लगा हुआ था? प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स, जो इक्वेटर से हवा को पोल्स लाना चाहता था, लेकिन विंड कहां मुड़ गई? इस डायरेक्शन में। क्यों मुड़ गई? This is the direction of wind. Why? क्योंकि पोल्स के पास कोरियोलिस फोर्स मैक्सिमम होता है, जिसके कारण नॉर्थ हेमिस्फीयर में राइट डिफ्लेक्शन हो गया, और विंड के परपेंडिकुलर कौन सा फोर्स चलता? तो then you will say Coriolis force. तो देखा जाए तो Coriolis force is in perfectly balance with the pressure gradient force, because of which wind deflects exactly 90 degrees to the pressure gradient force. So geostrophic winds are generated when these two forces are balanced with each other. कौन से हैं वो दो फोर्सेस? तो आप लोगों को पता हो गया होगा, वो दो फोर्सेस हैं pressure gradient force and Coriolis force. तो स्टेटमेंट वन से frictional force and pressure gradient force, नहीं, फ्रिक्शनल फोर्स नहीं आएगा। दूसरा बोल रहा horizontal shear shear force and pressure gradient force, नहीं, pressure gradient force and Coriolis force, yes this is the correct one. So C is the correct answer of question number 1। Pressure gradient force और कोरियोलिस फोर्स के बैलेंस होने के कारण कौन सी विंड बनती है? This we call it geostrophic wind. और जियोस्ट्रोफिक का मतलब ही क्या होता है कि wind have almost turn 90 degrees to the pressure gradient force, जिसके कारण जो अपर ट्रोपोस्फेरिक विंड्स हैं वो कुछ ऐसे मूव करने लगती हैं, that is parallel to isobars. Isobars के कैसे चलने लगती हैं? पैरेलल। इस टाइप के क्वेश्चंस आप प्रीलिम्स में डेफिनेटली एक्सपेक्ट कर सकते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 2, और देख लेते हैं क्या बता रहा है। यहाँ पर मैंने डायग्राम वगैरह दे रखे हैं, आप लोग आराम से पीडीएफ को डाउनलोड करके देख लेना। Question number 2 says the easterlies from either side of the equator converge in. बोले ईस्टर्लीज कहां पर कन्वर्ज करती है? तो भाई आप लोगों ने फेरल मॉडल को कई बार पढ़ा होगा। फेरल मॉडल कुछ ऐसे ही बताता है। For example this is equator, this is 30 degrees, है ना, उसके ऊपर क्या है, we have 60 degrees and then 90 degrees. फिर नीचे भी ऐसे ही सिमिलर चलता है, 30 degrees, then we have 60 degrees, then 90 degrees. Okay, so यहाँ पर कौन सी विंड्स चलती हैं ट्रॉपिकल एरियाज में? तो आप लोग बोलेंगे this is easterlies, this is easterlies. और ईस्टर्लीज कहाँ कन्वर्ज कर रही हैं? सो अराउंड 0 डिग्रीज। और जहां ईस्टर्लीज कन्वर्ज करती हैं वो ट्रॉपिकल एरियाज में कन्वर्ज करती हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Inter tropical convergence zone, I T C Z, right. इनको क्या बोलते हैं हम 0 डिग्रीज वाले को? I T C Z. तो ईस्टर्लीज दोनों साइड से आती हैं और इक्वेटर पर कहां कन्वर्ज करती हैं? I T C Z. So answer is B. So inter tropical convergence zone is the answer of question number 2। Easy question था काफी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, question number 3। Katabatic and anabatic winds are generated by. भाई कैटाबैटिक विंड्स का मतलब है माउंटेन ब्रीज और एनाबैटिक का मतलब है वैली ब्रीज। माउंटेन ब्रीज और वैली ब्रीज के बारे में क्वेश्चन है, आप लोगों को पता होगा, काफी इजी क्वेश्चन है कि भाई माउंटेन ब्रीज कब चलती, वैली ब्रीज कब चलती। For example this, this is a mountain, this is a mountain, बीच में क्या है, वी हैव अ वैली। अब देखना ड्यूरिंग डे टाइम, अभी मैं किसकी बात कर रहा हूं, डे टाइम की। दिन के समय क्या होता होगा, दिन के समय चूंकि माउंटेन का टॉप पे एटमॉस्फेयर काफी कम होता है, रेयर एटमॉस्फेयर होता है, क्योंकि ज्यादातर एटमॉस्फेयर तो क्या है सरफेस के पास रहता है because of the gravitational pull of earth. तो माउंटेन के टॉप पर एयर बहुत थिन है, बहुत रेयर एयर है, तो जब धूप पड़ती होगी तो बहुत स्पीड से ये पोर्शन क्या हो जाता होगा, गर्म। तो गर्म हो जाता होगा तो यहां पर क्या बन जाता होगा, लो प्रेशर। अगर माउंटेन के टॉप पर बनता है लो प्रेशर तो कंपैरेटिवली वैली में ठंडा एरिया रहता तो वहां क्या बन जाता, high pressure. And wind always moves from high pressure to low pressure. तो यहां पर मूवमेंट कैसा होगा, तो आप लोग बोलोगे वैली से हवा चलेगी माउंटेन के टॉप पर। कहां से चलेगी, वैली से चलेगी माउंटेन के टॉप पर। और विंड का नाम हम कैसे देते हैं, हमेशा किसी भी विंड का नाम देते हैं जहां से उसका ओरिजिन होता है वहीं से उसका नाम देते हैं। तो ये वाली जो विंड है हमको कहां से ओरिजिन होती दिखाई दे रही है कि वैली से स्टार्ट हो रही है और माउंटेन तक जा रही है। तो इस टाइप की विंड को हम क्या बोलेंगे, we will call it valley breeze. इसको हम क्या बोलेंगे, वैली ब्रीज। और वैली ब्रीज का एक और नाम है, इसको बोलते हैं एनाबेटिक विंड्स। क्या बोलते हैं, एनाबेटिक विंड्स। तो ये कहां पर चलती हैं, तो आप लोगों को ये तो समझ में आ गया होगा, माउंटेनियस एरियाज में चलती हैं। सो डे टाइम में क्या चलती हैं, वैली ब्रीज चलती हैं। अगर मैं नाइट टाइम की बात करूं, देखना इसी को मैं दोबारा मिटाऊं, अब मैं नाइट टाइम ले लेता हूं कि रात में क्या होता होगा, ध्यान से देखना। सो अगेन ये क्या है, mountain, this is also a mountain, बीच में क्या है, वी हैव अ वैली। रात में चूंकि माउंटेन के टॉप पर बर्फ भी रह सकती है, प्लस वहां पर एटमॉस्फेयर काफी थिन था, तो ज्यादा हीट तो उन्होंने कैप्चर करी नहीं, दिन में तो गर्म हो गए थे जल्दी से, रात में ठंडे भी जल्दी हो गए, तो रात में ये बहुत ठंडे हो जाएंगे, तो यहाँ पर बन जाएगा हाई प्रेशर, यहाँ पर भी बन जाएगा हाई प्रेशर, और कंपैरेटिवली वैली में क्या बन जाएगा, low pressure. And wind always moves from high pressure to low pressure. So अब माउंटेन से विंड कहाँ आएगी, टुवर्ड्स द वैली, और इसको हम क्या बोलेंगे, जहां से विंड का ओरिजिन होता है वहां से नाम देते तो बोलेंगे माउंटेन ब्रीज। और माउंटेन ब्रीज का एक और नाम क्या है, तो आप लोगों को पता होगा कैटाबेटिक विंड्स। सो कैटाबेटिक और एनाबेटिक किससे रिलेटेड रहते हैं, so they are related with the movement of wind in the mountainous area. So contact and movement of air parcel close to a slope deterrent. Yes, slope deterrent means they mean to say mountainous areas. तो बिल्कुल, so this is the correct answer. So A is the correct answer of question number 3. Easy question था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, question number 4. Which of these is are characteristic feature of Chinook winds? Chinook winds के बारे में क्वेश्चन है। चिनूक आप लोगों को पता होगा कहां चलती है, नॉर्थ अमेरिका में चलती है। नॉर्थ अमेरिका में कौन सा माउंटेन सिस्टम है, नॉर्थ अमेरिका आप लोगों ने देखा होगा, this is how North America looks like. और यहां पर ये कौन सा माउंटेन सिस्टम है, तो आप लोग बोलेंगे रॉकीज, राइट, रॉकीज। अब देखना ये तो रॉकीज है, और रॉकीज का ये कौन सा पोर्शन है, so this is west side of Rockies and this is, sorry, this is east side of Rockies, this is east side of Rockies and this is west side of Rockies. Okay, अब देखना ये रॉकीज है, यहाँ पर क्या होता है, बहुत सारी स्नो गिरती है, इस साइड स्नो गिरती है, लेकिन यहाँ से जो विंड्स आती हैं, देखना यहाँ से बहुत सारी विंड्स आती हैं, वाटर के ऊपर आती है, वार्म विंड्स होती हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, वी कॉल देम चिनूक। क्या बोलते हैं हम इनको? चिनूक। जब चिनूक रॉकीज से टकराती हैं, ये रॉकीज माउंटेन से टकराती हैं, तो हाइट बढ़ती है, हाइट बढ़ती है तो एल्टीट्यूड के साथ वो ठंडी होती है, ठंडी होती है तो पानी गिरने लगता है। लेकिन किस साइड पानी गिरता है? On the west side of Rockies. तो वेस्ट साइड पे तो बहुत पानी गिरता है, पर जब ये चिनूक इसको क्रॉस करके नीचे जाती है तो अब दोबारा इनका टेम्परेचर क्या होता है, टेम्परेचर दोबारा इनका बढ़ना शुरू हो जाता है। अब ये चिनूक विंड्स कैसी हो जाती हैं, हॉट हो जाती हैं, काफी ड्राई रहती हैं, तो जिसके कारण जो स्नो जमा हुआ है ये उसको खा जाती हैं, ईट कर लेती हैं। तो चिनूक को स्नो ईटर भी बोला जाता है। वो ड्राई विंड्स रहती हैं क्योंकि पहाड़ को क्रॉस करके आई हैं, क्योंकि नीचे आती है तो उनका टेम्परेचर काफी बढ़ जाता है। तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है। चलिए अब क्वेश्चन को देखते हैं। चिनूक विंड्स पे they are highly moist and dense winds experienced on the windward side of the mountains. पूरा स्टेटमेंट गलत है। क्यों? दे आर हाईली मॉइस्ट नहीं, दे आर हाईली ड्राई। क्यों? क्योंकि पानी तो उनका ऑलरेडी गिर चुका है वेस्ट साइड पे। एंड डेंस विंड्स, डेंस भी नहीं है, नीचे आई है तो वो लाइट विंड्स हैं। Experienced on the windward side नहीं, विंडवर्ड साइड तो ये है, this is the windward side, और ये वाले साइड को हम क्या बोलते हैं, leeward side of the mountain. So experienced on the leeward आएगा यहाँ पर, leeward side of the mountain. So statement one तो मेरा पूरा गलत था। स्टेटमेंट टू को देख लेते हैं। They can cause significant temperature spikes in the area they flow through. बिल्कुल बात सही है, जिस एरिया में आएँगे वहाँ पर ये महीनों में जमी बर्फ को कुछ दिनों में ही खत्म कर देगी, कुछ घंटों में ही खत्म कर देगी और वहाँ के टेम्परेचर को बढ़ा देगी, माइनस टेन से प्लस फिफ्टीन ट्वेंटी डिग्रीज तक पहुँचा देगी। तो ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। Which of the above is are correct, only statement two is correct, so answer is B. So B is the correct answer of question number four. Easy question था, किसके ऊपर था? चिनूक विंड्स के ऊपर था। तो आप यहाँ पर देख भी सकते हो कि पहले ये कैसे थी, मॉइस्ट एयर तो थी, लेकिन जब ये पहाड़ के ऊपर चढ़ी तो ठंडी हो गई, ठंडी हो गई तो क्या होगा, अब इसकी मॉइस्चर कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी। सो इस साइड बहुत ज्यादा पानी गिरने लग जाएगा। और ये माउंटेन का कौन सा साइड है, west side mountain, west side of the mountain है। और इस साइड को हम क्या बोलेंगे, we call it windward side. Okay, फिर जब ये विंड क्रॉस करेंगी तो अब ये नीचे आ रही है तो अब ये काफी ड्राई हो जाएँगी क्योंकि पूरा पानी तो वेस्ट साइड गिर गया है। सो अब जो ईस्ट साइड है वहाँ पर पानी नहीं गिरेगा तो ये एरिया कैसा हो जाएगा, ड्राई। प्लस ये विंड्स जब नीचे आएँगी तो धीरे धीरे देखो रेड होती जा रही है, इसका मतलब ये अब कैसी होती जा रही है, वार्म विंड्स हैं। वार्म विंड्स हैं तो ये क्या कर देंगी, स्नो को ईट कर लेंगी। So they are also known as snow eater. तो ये भी आपको ध्यान रखना है। कहाँ चलती है, नॉर्थ अमेरिका में रॉकीज माउंटेन सिस्टम पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number five. The pattern of planetary winds largely depends on. Planetary winds का पैटर्न किसके ऊपर डिपेंड होता है? स्टेटमेंट वन बोल रहा था distribution of continents and oceans. बात बिल्कुल सही है, प्लेनेटरी विंड्स का पैटर्न ओशन और कॉन्टिनेंट्स पे डिपेंड होता है, बिल्कुल उसके ऊपर डिपेंड होता है। क्यों? क्योंकि वो हाई प्रेशर लो प्रेशर पे चलता हो। सकता है अगर ओशनिक वाटर बहुत ठंडा हो, ठंडा होगा तो उसमें कॉन्टेक्ट में आने वाली एयर भी ठंडी हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी तो क्या बन जाएगा, हाई प्रेशर बन जाएगा। अगर ओशनिक वाटर वार्म है तो क्या बन जाएगा, लो प्रेशर बन जाएगा, और हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलती तो बिल्कुल इसके कारण प्लेनेटरी विंड का पैटर्न तो इफेक्ट होगा ही होगा। Rotation of earth, yes, rotation of earth के कारण विंड के ऊपर एक फोर्स लगता है, we call it Coriolis force. एक बात आपको ध्यान रखना है, Coriolis force only affect the direction of wind, not the speed of wind. Coriolis force से सिर्फ और सिर्फ विंड का डायरेक्शन चेंज होता है, उसकी स्पीड पे कोई इंपैक्ट नहीं आता। Speed depends on the pressure gradient force, और प्रेशर ग्रेडियंट मतलब कि कितना हाई प्रेशर है और कितना लो प्रेशर है। हाई प्रेशर मतलब जो एरिया जितना ज्यादा ठंडा वो उतना ज्यादा हाई प्रेशर, जो एरिया जितना ज्यादा गर्म वो उतना ज्यादा low pressure, and wind always moves from high pressure to low pressure. So rotation of earth के कारण कोरियोलिस फोर्स लगता है, बात सही है। सो प्लेनेटरी विंड पे ऊपर इसका भी इंपैक्ट आएगा। Movement of current in the ocean, yes, अगर कोल्ड करंट है तो हाई प्रेशर बनेगा, वार्म करंट है तो लो प्रेशर बनेगा। So it also affect the pattern of movement of planetary winds. So all the statement are correct. How many of the statement given above are correct? All of them are correct. So answer is C. अब देखना, अगर मान लो आपने सिर्फ फर्स्ट स्टेटमेंट को करेक्ट करा होता तो भी आप इसमें एलिमिनेट कर सकते थे। अगर एक स्टेटमेंट करेक्ट हो गया था मतलब नन तो मेरा आंसर नहीं हो सकता था। अगर मेरे दो स्टेटमेंट करेक्ट हो गए थे इसका मतलब ओनली वन तो मेरा करेक्ट नहीं हो सकता था, और अगर तीनों करेक्ट हो गए then you have mark C as the correct answer of question number 5। Easy question था। चलिए, ये मैंने कुछ डायग्राम्स वगैरह दे रखे हैं, ये मैंने फेरल मॉडल दे रखा है, आप लोग देख लेना। एनसीईआरटी में एज इट इज क्लास 11 के NCERT fundamental of physical geography में आपको ये डायग्राम देखने के लिए मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, that is question number 6। Consider the following with reference to trends of atmospheric pressure. Atmospheric pressure के बारे में बात कर रहा है। स्टेटमेंट 1 को पढ़ते हैं, atmospheric pressure over ocean is always higher than over the continent. भाई एटमॉस्फेरिक प्रेशर किसके ऊपर डिपेंड करता है? सरफेस के ऊपर डिपेंड करता है। अगर सरफेस ठंडा है, if the surface is cold, अगर सरफेस ठंडा होगा तो उसके कांटेक्ट में आने वाली एयर भी ठंडी हो जाएगी, और ठंडी हवा हमेशा सिंक करती है, वो डेंस होती है तो वो सिंक करके नीचे बैठ जाती है, और अगर नीचे बैठ जाती है तो क्या बना देती है? हाई प्रेशर बना देती है। अगर मान लो सरफेस हॉट होगा या वार्म होगा तो उसके कांटेक्ट में आने वाली हवा भी वार्म हो जाएगी, और वार्म एयर हमेशा राइज करती है तो सरफेस पर क्या बन जाएगा? लो प्रेशर बन जाएगा। सो ये जो लो प्रेशर बन रहा है, जो हाई प्रेशर बन रहा है, ये किस पे डिपेंड कर रहा है? It depends on the surface. अब वो सरफेस कोई सा भी हो सकता है, वो चाहे कॉन्टिनेंट का सरफेस हो चाहे वो ओशन का सरफेस हो। अगर ओशन गर्म होगा तो लो प्रेशर बनेगा, अगर ओशन का सरफेस ठंडा होगा तो हाई प्रेशर बनेगा, अगर कॉन्टिनेंट ठंडा होगा तो हाई प्रेशर बनेगा, गर्म होगा तो लो प्रेशर बनेगा। तो atmospheric pressure over ocean is always higher, ये बात तो गलत है। हो सकता है जमीन ज्यादा ठंडी हो, जमीन ज्यादा ठंडी होगी जैसे पोल्स पे रहती है अंटार्कटिका में, तो वहां पर ज्यादा हाई प्रेशर बनेगा। So this is incorrect. Statement 1 incorrect होते ही मेरा ए और सी चला गया, because which of the above is are correct. Correct के बारे में पूछा है तो दो ऑप्शन तो मेरे एलिमिनेट हो जाते हैं। दूसरा देखते हैं, atmospheric pressure over equatorial region is always higher than that of poles.
भाई इक्वेटोरियल एरियाज पे तो लो प्रेशर बनता है, क्यों? क्योंकि इक्वेटर वार्म एरियाज है, वार्म एरियाज है तो सरफेस के कांटेक्ट में आने वाली एयर भी वार्म हो जाती है, और वार्म एयर क्या करती है, राइज कर जाती है, और अगर वार्म एयर राइज कर गई तो इक्वेटर के सरफेस पे क्या बन जाएगा, लो प्रेशर। और पोल्स काफी ठंडे होते हैं तो वहां पर एयर सिंक करती है, डेंस एरिया रहता है, वहां पे हाई प्रेशर बनता है। So this statement is also incorrect. So answer क्या हो जाएगा मेरा, D, none of the above is correct. So D is the correct answer of question number 6। Next question पे चलने के पहले फ्रेंड्स आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। अगर आप लोग भी यूपीएससी और एमपीपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, that too at the most affordable price of rupees 4500 only, तो आप हमारी इस ऐप PERSEVERANCE IAS को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और कंप्लीट प्री प्लस मेंस के इंटीग्रेटेड बैच को एक्सेस कर सकते हैं, जिसकी वैलिडिटी होने वाली है 1 ईयर। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो हो सकता है यूट्यूब दोबारा आपको मेरी ये वीडियो दिखाए ही ना और आप इस टाइप के क्वालिटी कंटेंट को मिस कर जाओ। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 7। Which of the following are permanent wind on the planet Earth? Permanent winds क्या हैं? ईस्टर्लीज, वेस्टर्लीज, एकदम केबीसी का 1000 वाला क्वेश्चन था, हमको पता है easterlies and westerlies are permanent winds. Why they are permanent? Because they blow throughout the year. बोले पूरे साल चलती है। मानसून विंड्स ये तो सीजनल है, इंडिया में आती है सीजनल विंड्स, इनका रिवर्सल भी होता है, सो ये परमानेंट तो नहीं है। कॉन्टिनेंटल विंड्स, ये कौन सी विंड्स है? कॉन्टिनेंटल विंड्स है, ये भी चला गया। ओरोग्राफिक विंड जो माउंटेन के ऊपर चलती है, like Chinook is an orographic, तो क्या वो थ्रू आउट द ईयर चलती है? Answer is no, so this is also incorrect. So A is the correct answer of question number 7, easy question था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 8, consider the following statement about air fronts. किसके बारे में क्वेश्चन है? एयर फ्रंट्स। अब एयर फ्रंट्स क्या होते हैं उसको मैं आपको जल्दी से बता देता हूं। देखना, हमारे पास 3 टाइप के एरियाज होते हैं अर्थ के ऊपर। अगर मैं बोलूं, ये मैं अर्थ को आधा लेता हूं नॉर्थ हेमिस्फीयर में, ओके, ये 30 डिग्रीज है, this is 60 degrees and this is 90 degrees, ये 0 डिग्रीज। ये वाला एरिया कौन सा, तो आप लोग बोलोगे we will call it tropical area, this is temperate areas, और इसके ऊपर वी हैव पोलर एरियाज। सो देखना, it is relatively easier to explain the weather phenomena in the tropical areas on the basis of temperature. बोले जहां हाई प्रेशर है, लो प्रेशर है, ये सब प्लॉट करते रहे, लेकिन ये टेम्परेचर के बेसिस पे एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन बताना टेम्परेट एरियाज में काफी डिफिकल्ट हो जाता है। तो टेम्परेट एरियाज में अगर आपको एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन पता करना है, ये पता करना है पानी क्यों गिर रहा है, तो उसके लिए आपको कुछ नए कंसेप्ट्स लगेंगे, like jet stream, like air masses, like fronts. तो अब हमारे पास कुछ न्यू कंसेप्ट्स आ जाते हैं, like the concept of air mass. तो एयर मास वगैरह क्या होते हैं आप लोग, मैं आपको बता देता हूँ। एयर मास अगर आपसे कोई भी पूछता है तो क्या होते हैं, तो आप बोलोगे सबसे पहले कि ये क्या होते हैं, बहुत बड़े बड़े areas. For example this whole is a tropical area, ट्रॉपिकल एरिया और टेम्परेट एरिया में कोई डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है कि ट्रॉपिकल एरिया का टेम्परेचर ज्यादा है देन टेम्परेट एरिया। अगर ट्रॉपिकल एरिया का टेम्परेचर ज्यादा है तो इस पूरे एरिया के कांटेक्ट में आने वाली एयर का टेम्परेचर भी कैसा होगा, ज्यादा होगा। तो बहुत बड़ी मास ऑफ एयर है जिसका सेम टेम्परेचर है। अगर आप हॉरिजॉन्टली किसी भी हाइट पे चलोगे तो टेम्परेचर सेम दिखाई देगा, नियरली सेम दिखाई देगा। बोले फॉर एग्जांपल अगर इंदौर में है 20 डिग्री तो शायद दिल्ली में भी 20 डिग्री होगा, क्योंकि both are near each other, tropical areas के पास है। लेकिन अचानक से एक मूवमेंट आएगा, जैसे ही आप एक लाइन को क्रॉस करोगे अचानक से पता चला कि 20 डिग्री से टेम्परेचर घट के हो गया है 5 degree. What does it mean कि अब आप गर्म एरिया से ठंडे एरिया चले गए, means you have entered into temperate area. अब आप टेम्परेट एरिया में भी बहुत देर चलोगे तो आपको 5 डिग्री मिलता रहेगा, नियरली सेम टेम्परेचर। क्यों? क्योंकि टेम्परेट एरिया में जो एयर है वो अलग टेम्परेचर पे, ट्रॉपिकल एरिया में जो एयर है वो अलग टेम्परेचर पे। तो ये जो बड़ी बड़ी मास ऑफ एयर है इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, we call them air masses. क्या बोलते हैं हम उनको, we call them air masses. अब आपको और क्लियर नहीं हो पाया तो एक और मैं कंसेप्ट आपको समझाता हूं, एयर मास होती क्या है। This is how air mass looks like. ध्यान से देखना आप लोग, यहां पर तो दोनों ही थोड़े से गलत दे दिए मैंने डायग्राम, कोई इशू नहीं है, मैं आपको यहां पर बताता हूं। फॉर एग्जाम्पल ये मैं कौन सा एरिया बता रहा हूं, दिस इज ट्रॉपिकल एरिया, यहां पर है tropical area and we here we have temperate area. अब ध्यान से देखना ट्रॉपिकल एरिया की एयर कैसी होने वाली है, so you will say warm air, तो यहां पर है वार्म एयर। टेम्परेट एरिया में कैसी एयर होने वाली है, कोल्ड एयर। अब देखना, पर ये दोनों, ये पूरा एयर का एक बहुत बड़ा मास है जिसमें horizontal temperature difference around negligible है। ये पूरा टेम्परेट एरिया है तो यहां पर भी एयर एक जैसे टेम्परेचर की होगी, ठंडी हवा होगी। लेकिन ये ठंडी हवा इस गर्म हवा के साथ कहीं ना कहीं तो मिल रही होगी। बोले वो कहां मिल रही है, तो वो इस लाइन के ऊपर मिल रही है। तो इस लाइन को बोला जाता है फ्रंट। फ्रंट के बारे में आप पता कैसे चलोगे कहां फ्रंट है, तो देखो आप यहां पर चल रहे हो, फॉर एग्जांपल यहां पर हर जगह टेम्परेचर चल रहा है 20 डिग्री सेल्सियस, लेकिन जैसे ही आपने फ्रंट को क्रॉस किया, अब आप 20 डिग्री से अचानक से 5 डिग्री सेल्सियस में एंटर कर गए। It means this two dimensional boundary is a front. तो ये क्या है, फ्रंट है। अब देखना फ्रंट पे हमेशा दो एयर मासेस एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करती है, ये वार्म एयर है, ये कोल्ड एयर है। हो सकता है कोल्ड एयर तो स्टेगनेंट हो, वार्म एयर ने कोल्ड एयर की तरफ मूवमेंट शुरू कर दिया हो, तो वार्म एयर हमेशा हल्की होती है तो राइज करती है और कोल्ड एयर हमेशा नीचे जाती है, जिसके कारण front is never exactly vertical. Front हमेशा ऐसी इंक्लाइंड बनती है, क्यों? क्योंकि कोल्ड एयर डेंस है तो वो नीचे घुसने की कोशिश करती है और वार्म एयर ऊपर उठने की कोशिश करती है, जिसके कारण ये वेज बन जाता है, ट्रायंगुलर वेज, जिसके कारण फ्रंट कभी भी एग्जैक्टली वर्टिकल नहीं होती। सो वार्म एयर ऊपर जा रही है, लेकिन वार्म एयर ने कोल्ड एयर को अप्रोच किया, तो हम इसको बोलेंगे we will call it warm air front. जो एयर फ्रंट दूसरे को अप्रोच करेगी उसके नाम पर दे देंगे। मान लो अगर कोल्ड एयर वार्म एयर की तरफ आ रही होती तो हम बोलते कोल्ड एयर फ्रंट। तो ये समझ में आया आपको।
अगर कोई एक दूसरे की तरफ नहीं जा रहा तो हम बोलेंगे स्टेशनरी फ्रंट, ना वार्म मूव कर रही ना कोल्ड, बोले बस ये लाइन बनी हुई है सब कुछ ओके। लेकिन वार्म मूव करेगी कोल्ड की तरफ या कोल्ड मूव करेगी तो फिर नाम दे देंगे। लेकिन देखना अगर मान लो वार्म मूव करती गई, वार्म मूव करती जाएगी और कोल्ड उसके अंदर घुसती जाएगी, वार्म मूव कर रही है कोल्ड अंदर घुसती जा रही है, तो एक टाइम आएगा कि नीचे कोल्ड ही कोल्ड एयर हो जाएगी और ऊपर पूरी वार्म चली जाएगी। और वार्म एयर कैसी रहती है, उसमें तो मॉइस्चर भी रहता है, उसमें मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी रहती है, और नीचे ठंडी हवा है तो ठंडी हवा अब उसके मॉइस्चर को नीचे गिराएगी तो पानी गिरने लग जाएगा। सो यहाँ पर मैंने वही बनाया और उस टाइप की फ्रंट को देखना वो कैसी दिखाई देगी, पूरी वार्म एयर ऊपर चली गई। कैसे चली गई? क्योंकि धीरे धीरे वार्म एयर ऊपर जाती जाएगी और कोल्ड एयर नीचे फैलती जाएगी। सो नीचे पूरे में क्या हो जाएगी, कोल्ड एयर मास, तो पूरे में नीचे कोल्ड एयर मास हो गया और ऊपर वार्म एयर चली गई। वार्म एयर में मॉइस्चर होता है और ये कोल्ड एयर जैसे जैसे उसको ठंडा करना शुरू करेगी तो यहाँ पर क्या गिरने लग जाएगा, पानी गिरने लग जाएगा और फिर बाद में वार्म कोल्ड सब मिक्स होकर खत्म हो जाएगी। लेकिन जब ऐसी एयर मास बनती है कि वार्म एयर मास ऊपर चली जाती है, कोल्ड एयर मास नीचे आ जाती है, तो उसको हम बोलते हैं ऑक्लूडेड फ्रंट। क्या बोलते हैं? ऑक्लूडेड फ्रंट। और उसके बाद दोनों फ्रंट एक दूसरे में मिक्स हो जाती है और फ्रंट की डेथ हो जाती है, जिसको बोलते हैं फ्रंटोलाइसिस, कि अब फ्रंट बचा ही नहीं, कोई डिफरेंस बचा ही नहीं। तो ऑक्लूडेड का मतलब समझ में आ गया, when warm air mass is tossed above the cold air mass, this is occluded front. और ऑक्लूजन की स्टेज में पानी बहुत गिरता, लाइक हेयर देखो कोल्ड एयर किसकी तरफ अप्रोच कर रही है, वार्म एयर, तो हम इसको क्या बोलेंगे, cold air mass is approaching towards warm air mass. दोनों साइड से कोल्ड एयर आई और वार्म एयर क्या हो गई, अपलिफ्ट हो गई, लेकिन वार्म एयर में मॉइस्चर रहता है जिसके कारण यहाँ पर ये क्या बन गए, क्लाउड्स, और क्लाउड्स बन गए तो अब यहाँ पर क्या हो रही होगी, रेनफॉल हो रही होगी। सो यहाँ पर भी ऑक्लूजन होता है, वहां पर एरेटिक रेनफॉल होती रहती है। यूजुअली यूएसए वगैरह में जो रेनफॉल होती है, क्योंकि वो टेम्परेट एरियाज में है, तो वहां पर रेनफॉल होती है because of the interaction of air masses, warm air mass, cold air mass. और आपको समझ में आ गया होगा वार्म एयर मास और कोल्ड एयर मास क्या होती है। एयर मासेस को प्रेडिक्ट करना काफी आसान रहता है, क्योंकि मैंने आपको बताया, पता कैसे करोगे आप कहां पर कौन सी एयर मास है, इजी है। चल, चलते जाओ चलते जाओ, जहां पर अचानक से सडन टेम्परेचर चेंज देखने के लिए मिले, समझ जाओ कि आप you have reach the front. तो आपको पता रहेगा कि कौन सी एयर मास कहां मूव कर रही है, कितने दिन में मूव कर रही है, किस स्पीड से मूव कर रही है। So you can also predict the pattern of rainfall. तो ऐसा नहीं है कि यूएस वाले बहुत हाईटेक है इसलिए उनको हमेशा पता रहता रेन कब होगी, because they have the system of air masses, fronts का सिस्टम वहां चलता है जिसके कारण प्रेडिक्ट हो सकता है। हमारे यहाँ पर मानसून है दैट इज हाईली अनप्रेडिक्टेबल। ये जो एक सेकंड का आपको लैग देखने के लिए मिलता है फ्रेंड्स, एक्चुअली मेरे कैमरे की लिमिट होती है थर्टी मिनट्स की, जिसके कारण ही आपको एक सेकंड का लैग देखने के लिए मिलता है। चलिए, तो अब आपको मैंने एयर मासेस वगैरह समझा दिए, एयर फ्रंट समझा दिए। अब देख लेते हैं, if a warm air mass move towards the cold air mass, अगर warm air mass cold air mass के पास जाएगी तो क्या नाम देंगे हम उसको, वार्म फ्रंट। क्या नाम देंगे, वार्म फ्रंट। क्यों? क्योंकि वार्म कोल्ड के पास जा रही है और किसी भी विंड का नाम, किसी भी फ्रंट का नाम वहां से देते हैं जहां से उसका ओरिजिन होता है। सो वार्म कोल्ड की तरफ जा रही तो क्या बोलेंगे, warm air front. The contact zone turn into a cold front. नहीं, the contact zone turn into a warm front. क्यों? क्योंकि warm air mass cold air mass की तरफ गई है। So this is incorrect.
सेकंड देख लेते हैं, occluded front is formed by air mass sinking to the land surface. अरे भाई कौन सी air mass sinking to the land surface? Occluded front कब बनती है? हम लोगों ने देख लिया कि हाँ कोल्ड एयर पूरी नीचे आ जाए और वार्म एयर टॉस हो जाए ऊपर, उस स्टेज को हम बोलते हैं ऑक्लूडेड फ्रंट। अब ये तो क्या बोल रहा है, air mass sinking to the land surface. कौन सी एयर मास? ना वार्म ना कोल्ड। ये तो बता ही नहीं रहे कि वार्म एयर टॉस हो गई है, कोल्ड एयर नीचे फैल गई है, तो this is also incorrect. Third देख लेते हैं, the air fronts bring abrupt changes in the temperature and causes rain and causes the air to rise to form clouds and cause precipitation. बिल्कुल, जब फ्रंट्स एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करती है ना वार्म और कोल्ड, तो अचानक से टेम्परेचर चेंज होता है। वार्म एरियाज में ठंडक महसूस होती है और ठंडे एरियाज में अचानक से गर्माहट महसूस होती है, और गर्म, गर्म और ठंडी हवाएँ जब मिलती हैं तो एक दूसरे के साथ क्या होता है, इंटरेक्शन होता है, और फिर धीरे धीरे क्या होना शुरू हो जाती है, रेनफॉल होना शुरू हो जाती है, क्योंकि वार्म एयर को जब कोल्ड एयर मास टच करता है तो उसके टेम्परेचर को कम करता है, तो उसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी कम हो जाती है, जिसके कारण बारिश शुरू हो जाती है। आप लोगों के बेसिक स्ट्रांग होंगे तभी सारी चीजें आपको समझ में आएँगी। So the air fronts bring abrupt changes in the temperature, बात सही है, and causes air to rise to form clouds and cause precipitation, बिल्कुल बात सही है। तो statement 3 is correct. How many of the statement given above are correct? Only third statement is correct, मतलब एक ही स्टेटमेंट सही है, so answer is only 1। So A is the correct answer of question number 8। Easy था ये, फ्रंट्स मैंने आपको बताई थी, राइट। अगर मैं आपसे पूछूँ कि ये वाली जो फ्रंट है, ये वाली जो फ्रंट है या ये वाली जो एयर मासेज है, इसका नाम क्या दूँ मैं, वार्म दूँ या कोल्ड दूँ? तो अब आप बोलोगे कि सर कौन सी किसकी तरफ मूव कर रही है, तो ध्यान से देखो, कोल्ड फ्रंट बोले तो मूव ही नहीं कर रही है, हाँ, लेकिन ये भी कोल्ड एयर है और इसका डायरेक्शन ऑफ फ्रंट दे रखा है, मतलब कोल्ड एयर मूव कर रही है वार्म की तरफ, तो हम क्या दे देंगे, कोल्ड फ्रंट नाम दे देंगे, है ना। यहाँ पर भी देखो जिसका डायरेक्शन दे रखा है, cold air is moving towards warm air, so क्या नाम दे देंगे, कोल्ड फ्रंट नाम दे देंगे। ईजी है, ये डायग्राम थोड़े से गड़बड़ है इसलिए आपको ज़्यादा समझ में नहीं आएँगे, लेकिन जो मैंने बताया दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट। यहाँ पर भी मैंने क्या बताया, देखो वार्म एयर हमेशा हल्की रहती तो राइज करती है और कोल्ड एयर हमेशा नीचे जाती है, जिसके कारण front is never exactly vertical, और फ्रंट हमेशा कैसे बनता है, ऐसा एक वेज बना देता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 9। The capacity of air to hold water vapour increases as. बोले एयर की कैपेसिटी वाटर वेपर को होल्ड करने के लिए कब बढ़ती है? जब उसका टेम्परेचर बढ़ता है, एयर गेट्स वार्मर, यस। जब टेम्परेचर बढ़ता है तो एयर की मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी भी ज़्यादा हो जाती है। आपको पता होगा हमारे यहाँ पर बारिश में क्या होता है, खूब धूप पड़ती है लेकिन पानी नहीं गिरता, पूरा पानी इवेपोरेट हो जाता है। क्यों? क्योंकि एयर की मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है। और एयर मैक्सिमम कितना वाटर होल्ड कर सकती है? 4%, 0 टू 4% तक एयर वाटर को होल्ड करती है। लेकिन अगर उसका टेम्परेचर गिरा दोगे, जब क्लाउड्स बनते हैं, हवा ऊपर जाती है, ऊपर जाती है तो ठंडी हो जाती है, ठंडी हो जाती है तो पानी गिरने लग जाता है। तो ये चीज़ आपको समझ में आई। तो गर्म हवा की मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है, ठंडी हवा तो क्या करती है, मॉइस्चर को होल्ड नहीं कर पाती है। इसलिए आप ठंड के दिनों में रात में जब ज़्यादा ठंड पड़ती है तो क्या होता है, आपकी गाड़ी की सीट पे पानी जम जाता है। क्यों? क्योंकि जब हवा ज़्यादा ठंडी हो जाती है तो उसमें जो मॉइस्चर रहता है वो उसको छोड़ देती है, उसको होल्ड नहीं कर पाती। लेकिन दिन में दोबारा धूप पड़ती है तो उसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है, तो पानी गायब हो जाता है। तो दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट। दूसरा बोल रहा है air expand in volume for the same weight. हाँ, the capacity of air to hold water vapour increases. बिल्कुल, अगर वाटर वेपर इंक्रीज होगा उसकी वॉल्यूम बढ़ेगी, डेफिनेटली उसकी वॉल्यूम बढ़ेगी, तो एयर एक्सपांड भी करेगी। So both of them are correct. Which of the above is are correct? Both 1 and 2 is correct. So answer is C. So C is the correct answer of question number 9। Easy question था काफी। क्वेश्चन नंबर 10 को देख लेते हैं। The direction of wind around a low pressure in northern hemisphere is. अगर मान लो नदर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहा है, दिस इज इक्वेटर, इक्वेटर के नीचे क्या है, so you will say southern hemisphere. Equator के ऊपर क्या है, तो आप बोलोगे नदर्न हेमिस्फीयर। नदर्न हेमिस्फीयर में अगर लो प्रेशर बन गया है तो वहां पर direction of movement of wind क्या होगा। देखो अगर मान लो इस पोर्शन में लो प्रेशर बना है, so wind always moves from, आपको पता है, high pressure to low pressure, तो यहां पर सब जगह से क्या आएंगी, विंड्स आएंगी। लेकिन नॉर्थ हेमिस्फीयर है तो because of the Coriolis force यहां पर डिफ्लेक्शन भी होगा towards the right direction. North hemisphere में किस डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन होगा, टुवर्ड्स राइट। तो देखो नीचे से जो विंड्स आएगी वो कहां मुड़ जाएगी, टुवर्ड्स राइट। यही राइट हुआ, ये मुड़ गई, ये जो पेन का पॉइंट है राइट डायरेक्शन। अब यहां से जो हवा आएगी मुड़ जाएगी टुवर्ड्स राइट, क्योंकि इसका राइट तो ऊपर हो। ऊपर से जो हवा आएगी वो यहां मुड़ जाएगी क्योंकि इसका राइट ये है, ये हमारा लेफ्ट है लेकिन विंड का राइट है। और यहां से जो हवा आएगी वो यूं मुड़ जाएगी क्योंकि इसका राइट ये है, राइट। सो देखा जाए तो विंड कैसे मूव कर रही है, ऐसे ही मूव करने की कोशिश कर रही है, क्लॉक के उल्टे डायरेक्शन में मूव कर रही है। सो हम इसको क्या बोलेंगे, we will call it anti clockwise direction, या फिर हम इसको बोलेंगे काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन, या फिर हम इसको क्या बोलेंगे, counter clockwise direction. Southern hemisphere में होता तो क्या होता देखना, मान लो for example this is low pressure in southern hemisphere, wind कहाँ डिफ्लेक्ट करती, लेफ्ट, सो ये लेफ्ट डिफ्लेक्ट कर गई, ये लेफ्ट डिफ्लेक्ट, ये लेफ्ट डिफ्लेक्ट, ये लेफ्ट डिफ्लेक्ट। सो ये क्या हो जाएगा, तो आप लोग बोलोगे clockwise direction. So southern hemisphere में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन होता है, नदर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज या काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन, डिफ्लेक्शन होता है। तो direction of wind around a low pressure in northern hemisphere is anti clockwise, that is C, या काउंटर क्लॉकवाइज। ईजी था क्वेश्चन, काफी ईजी था, ये मैंने दे भी रखा है, आप देख सकते हो। साइक्लोन बन रहा है, साइक्लोन क्यों बन रहा है, क्योंकि वाटर के ऊपर सरफेस पे क्या बन जाता है, low pressure when sea surface temperature is more than 27 degree Celsius. Cyclone पे जब क्वेश्चन आएंगे तब देखेंगे। बाकी जगह से जब हवा आती तो हवाओं के कारण आप देख सकते हो कि मॉइस्चर कैरिंग विंड्स कैसे घूम रही हैं, क्लाउड्स को कैसे घुमा रही हैं और किस डायरेक्शन में घुमा रही हैं, तो आप बोलोगे एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि ये नदर्न हेमिस्फीयर की बात की जा रही है। ईजी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, question number 11, the roaring forties are. भाई रोरिंग फोर्टीज क्या, रोरिंग फोर्टीज तो मैंने एक आपको ट्रिक भी बताई थी, आरएसएस होता है तो आरएफएस याद रखो। आर मतलब रोरिंग फोर्टीज। फोर्टीज मतलब ये किसकी बात कर रहा है? ये वाला forties. Forty shows the latitude, कौन से लैटिट्यूड पे हवाएं चलती हैं? सो बोले ये विंड्स कौन सी हैं? These are the westerlies winds. So ये वेस्टर्लीज विंड्स हैं इन सदर्न हेमिस्फीयर। चूंकि वहां पर पानी ही पानी है तो विंड्स काफी स्पीड से मूव करते हैं, इसलिए उनके नाम दे दिए। 40 डिग्रीज पर 40 की स्पीड से चलते हैं तो बोलते हैं रोरिंग फोर्टीज। फ्यूरियस फिफ्टीज, क्या बोलते हैं? फ्यूरियस फिफ्टीज, और तेज चलती हैं। एंड श्रिंकिंग सिक्सटीज, तो ये मैंने आपको नाम बताए थे श्रिंकिंग सिक्सटीज। और ये सिक्सटीज क्या है? Sixties is the latitude, fifties is the latitude. तो आरएसएस की जगह आरएफएस, ये कौन सी विंड्स रहती हैं? सारी की सारी वेस्टर्लीज रहती हैं। कहाँ चलती हैं? सदर्न हेमिस्फीयर में, क्योंकि southern hemisphere being the water hemisphere, because most of the southern hemisphere is covered by water, इसलिए उसको वाटर हेमिस्फीयर बोलते हैं, जहां पर हवाएं काफी तेज चलती है, क्योंकि वाटर का जो सरफेस होता है प्लेन होता है, वहां पर ज्यादा ऑब्स्टिकल नहीं होते, तो हवा की स्पीड तेज होती है, तो उनको नाम दे दिया है। 40 डिग्री लैटिट्यूड पे बोलते हैं रोरिंग फोर्टीज, 50 पे फ्यूरियस 50, 60 पे shrinking sixties. Strong westerly wind found in the southern hemisphere, बात बिल्कुल सही है भाई, पहली बार में उसने सही बता दिया। स्ट्रॉन्ग वेस्टर्ली विंड से स्ट्रॉन्ग काफी तेज मूव करती है। दूसरा क्या बोल रहा है? फीबल ईस्टर्ली, नहीं ईस्टर्ली तो होती नहीं है, नदर्न हेमिस्फीयर तो और भी गलत हो गया। Thunder storm often found near the equator, नहीं भाई सदर्न हेमिस्फीयर आना चाहिए, और थंडर स्टॉर्म मतलब मूसलाधार बारिश, ये तो विंड की बात हो रही है। Equatorial counter current that move eastern coast shore in the lower latitudes, पता नहीं क्या बकवास कर रहा है। सो मेरा आंसर तो क्या हो जाएगा? A is the correct answer of question number 11। Next question देख लेते हैं, अगेन चिनूक विंड पे आ गया। Chinook is an important local wind prevalent in the Rocky Mountain slope of USA. Similarly, match the following local winds with the area of their prevalence. बोले जैसे चिनूक यूएसए के रॉकी माउंटेन पे चलती है, बिल्कुल उसके ही जैसी कुछ और विंड्स भी हैं, उनको उनके एरिया के साथ मैच करना है। बस सिंपल क्वेश्चन है। पहले बोल रहा है मिस्ट्रल, फोइन एंड सिरोको। सिरोको क्या होती है वो तो मैं बताता हूं। पहला बोल रहा है मिस्ट्रल कहाँ चलती है? नॉर्थ अफ्रीकन डेजर्ट। नहीं, ये तो एल्प्स में चलती है, और एल्प्स में भी कहाँ चलती है? तो आप बोलोगे एल्प्स के साउथ साइड चलती है। सो ये कहां पर चलती है? सदर्न एल्प्स में चलती है। कहाँ चलती है? सदर्न एल्प्स। और बिल्कुल चिनूक जैसी रहती है। देखना एल्प्स कैसे हैं भाई, नॉर्थ टू साउथ चलते हैं यूरोप में, राइट। सो जो साउथ साइड जो विंड चलती है उसको हम क्या बोलते हैं? We call it mistral. इसको हम क्या बोलते हैं? मिस्ट्रल। ये भी बर्फ वगैरह को खा जाती है। नॉर्थ साइड जो चलती है हम उसको क्या बोलते हैं? फोएन। क्या बोलते हैं? फोएन। तो फोएन कहाँ चलती है? सदर्न स्लोप्स ऑफ एल्प्स? नहीं, फोएन कहाँ चलती है? नॉर्दर्न स्लोप्स ऑफ एल्प्स। देखो कितनी छोटी सी बारीक मिस्टेक है। सो दोनों इनकरेक्ट हो गए। थर्ड स्टेटमेंट बोल रहा है सिरोको। अब ये सिरोको विंड्स क्या होती है उसके लिए मैं पहले आपको बता देता हूँ सिरोको होती क्या है। देखो यहां पर around this is Tropic of Cancer, right, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। सो अगर मैं इस ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के थोड़ा सा ऊपर जाऊं, so this is around 30 degrees, this is 30 degrees latitude बोल सकता हूं मैं, this is 30 degree latitude. 30 degree latitude मतलब आप क्या बोल सकते हो, 30 डिग्री का मतलब क्या है? तो मैं इसको पहले तो पेन चेंज कर देता हूं।
व्हाइट कलर का ले लेता हूं। ओके, 30 डिग्रीज लैटिट्यूड का मतलब क्या है? तो आप लोग बोलोगे 30 डिग्रीज पर बनता है हाई प्रेशर। कौन सा हाई प्रेशर बनता है? तो आप बोलोगे sub tropical high pressure belt. High pressure का मतलब क्या है कि यहां पर हवाएं कैसी रहती हैं? सिंकिंग एयर। सिंकिंग एयर मतलब हवा ऊपर से नीचे की तरफ फोर्सफुली दब जाती हैं। और अगर यहां पर सिंकिंग एयर है, सिंकिंग एयर मतलब हवाएं नीचे आ रही हैं, तो कभी भी क्लाउड्स बनेंगे? नहीं बनेंगे। क्यों? क्योंकि क्लाउड्स बनने के लिए तो हवा को राइज करना पड़ता है, और यहां पर तो सिंकिंग एयर है, मतलब यहां पर हाई प्रेशर बना हुआ है, तो क्लाउड्स नहीं बनेंगे। और अगर क्लाउड्स नहीं बनेंगे तो बारिश नहीं होगी, बारिश नहीं होगी तो क्या बन जाएगी? डेजर्ट बन जाएगी। सो जहां जहां हाई प्रेशर बनता है वहां वहां क्या बनती है? डेजर्ट। दूसरी चीज देखना, दूसरी चीज देखना, यहां पर बन गया हाई प्रेशर। अब सारी हवाएं अफ्रीका के ऊपर गिरे जा रही हैं, सारी हवाएं अफ्रीका के ऊपर गिर रही हैं, प्लस ऊपर से कोल्ड, कोल्ड करंट भी आ रही है, मतलब ओशनिक वाटर भी ठंडा है। तो हाई प्रेशर मतलब ठंडा एरिया, और ज्यादा एयर को उसने ठंडा कर दिया और ज्यादा उसको ड्राई कर दिया, तो ये वाला जो western part of Africa, this is completely dry desert, world's largest desert, western Sahara desert जिसको बोला जाता है। तो वेस्टर्न सहारा पर अब हवा ऊपर से नीचे गिर रही है, हवा ऊपर से नीचे गिरेगी तो वो सब डायरेक्शन में फैलेगी कि नहीं फैलेगी? ध्यान से देखना, वो नॉर्थ की साइड भी जाएगी, वो साउथ की साइड भी जाएगी, वो इधर भी जाएगी, इधर भी जाएगी, राइट। लेकिन जब जाएगी तो वो किसके ऊपर से जाएगी? तो आप बोलोगे डेजर्ट के ऊपर से जाएगी। अगर डेजर्ट के ऊपर से जाएगी तो अपने साथ बहुत सारी धूल लेके जाएगी, लेकिन जब धूल लेके जाएगी प्लस वो साथ में मेडिटेरेनियन सी के ऊपर से जब पास होगी तो बहुत सारा मॉइस्चर इकट्ठा कर लेगी, और यूरोप में जब जाके वो हवा ठंडी होगी तो उसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी। सो मेडिटेरेनियन सी से उसने मॉइस्चर इकट्ठा किया, वेस्टर्न सहारा से उसने डस्ट इकट्ठी करी, और वो पूरी की पूरी डस्ट को उसने कहाँ फेंकना शुरू कर दिया? फ्रांस और इटली, मतलब यूरोप के पोर्शन में। तो पानी गिर रहा है और उसमें डस्ट भी है, तो जिसको हम क्या बोलेंगे? We will call it blood rain. क्या बोला जाता है उसको? Blood rain. तो सिरोको विंड्स के कारण अफ्रीका से डस्ट कहाँ जाती है? यूरोप में जाती है, और उसको बोला जाता है ब्लड रेन। और इस विंड्स को क्या बोलते हैं? We call it सिरोको। इसका अलग-अलग जगह अलग-अलग नाम है, जब ये यहाँ जाती तो अलग नाम है, नीचे जाती तो अलग नाम है। अब वो नाम आप आराम से देख लेना, फैक्चुअल है, लेकिन मैं आपको बता व्हाट इज सिरोको। इवन देखना जो विंड्स इधर जाती हैं, इधर इधर अटलांटिक ओशन क्रॉस करके साउथ अमेरिका पहुंच जाती होंगी, हाँ तो अमेजॉन के जंगल में भी ये डस्ट चली जाती है, इतनी दूर दूर तक ये विंड्स के कारण डस्ट जाती है। और जो अमेजॉन में डस्ट जाती है वहां पर ये काफी इंपॉर्टेंट भी होती है, राइट। तो ये भी आपको ध्यान रखना, उसका क्या इंपॉर्टेंस है वो आप आराम से देखना और मुझे कमेंट सेक्शन में भी बताना। तो सिरोको का मैंने आपको मतलब बता दिया है क्या होता है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है वो देख लेते हैं। सिरोको एपलेचियन माउंटेन, अरे एपलेचियन तो यूएसए में है, सिरोको कहाँ चलती है? अफ्रीका पे गिरती है, अफ्रीका पे गिरती है और फिर यूरोप की तरफ बढ़ती है। सो ये तो यूरोप वगैरह में चलती है। एपलेचियन माउंटेन तो कहाँ पर है? यूएसए में। यूएसए में भी किस साइड है? सो आप बोलोगे east side of USA, New York वगैरह के साइड है। So this is also incorrect. How many of the above pair are correctly match? None of the pair are correctly match. So answer is D. So none is the correct answer of question number 12। याद रखना यहां पर भी एलिमिनेशन की टेक्निक एलिमिनेट नहीं हुई है।
और फोन कहाँ कहाँ चलती है? फोन मतलब फोन के जैसी, यूएसए में चलेगी तो हम फोन को बोलेंगे चिनूक, यहाँ पर चलेगी तो कुछ और नाम देंगे, यहाँ पर तो हम उसको फोन ही बोल देंगे। फिर यहाँ यहाँ भी चलती है फोन जैसी विंड्स, जिसको आप फोन बोल लो, मिस्ट्रल बोल लो, चिनूक बोल लो, अलग अलग एरियाज में उसके अलग अलग नाम है। मतलब वो पहाड़ को क्रॉस करके आएगी विंड और उसके बाद वो ड्राई हो जाएगी, वार्म हो जाएगी। So dry plus warm air, उन्हीं को चिनूक बोलते हैं, उन्हीं को फोन बोलते हैं, उन्हीं को मिस्ट्रल बोलते हैं। अलग अलग एरियाज में उनके अलग अलग नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलने के पहले फ्रेंड्स अगेन आप लोगों के लिए एक अनाउंसमेंट है। अगर आप लोग भी यूपीएससी और एमपीपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं that too at most affordable price of rupees 4500 only, तो आप हमारी इस एप्लीकेशन PERSEVERANCE IAS को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आपको कंप्लीट प्री प्लस मेंस का बैच मिलने वाला है with 1 year validity, that too at rupees 4500 only. अगर आप लोग एप्पल यूजर है तो आप मेरे इस नंबर पर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, I will help you to download the app. Okay, आप सारे कंटेंट को पीसी के ऊपर भी एक्सेस कर सकते हैं और ये जो आपको सीरीज़ देखने के लिए मिल रही है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की, ये पूरी सीरीज़ हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अवेलेबल है बहुत ही नॉमिनल प्राइस के अंदर, जहां पर आपको सारे पीडीएफ वगैरह भी देखने के लिए मिल जाएंगे। और अगर ये वीडियो पसंद आता है तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करना है, वरना हो सकता है यूट्यूब अगली बार आपको ये वीडियो दिखाई ना। और वीडियो पसंद आ रहा है तो अगेन वीडियो को लाइक करना है और कमेंट करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Consider the following statements. Statement 1 बोल रहा है in Ferrel cells in the tropical latitude the circulation is that of sinking cold air that comes from the poles and the rising warm air that blows from the subtropical high. पूरा स्टेटमेंट गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि देखना किसकी बात कर रहा है, फेरल सेल की। फेरल सेल आपको जैसे ही पता चला फेरल सेल, ओके बोले हम फेरल सेल ही बना लेते हैं। यही था Ferrel cell, 0 degree, 30 degree, 60 degree, 90 degree, 30 degree, 60 degree and 90 degree. फिर यहाँ पर कौन सी एयर चलती थी तो आप लोगों को पता है, दिस इज ईस्टर्लीज। यहाँ पर कौन सी चलती तो आप लोग बोलोगे वेस्टर्लीज, और यहाँ पर दिस इज पोलार ईस्टर्लीज। यहाँ पर ये पोलार ईस्टर्लीज और यहाँ पर ये प्रिवेलिंग वेस्टर्लीज। ऐसे ही हवाएं चलती हैं। अब ये क्या बोल रहा है, the tropical latitude. Tropical latitude मतलब कहाँ से कहाँ तक है, this area, this is the tropical latitudes, है ना। The circulation is that of sinking cold air that comes from the poles. भाई जो सिंक कर रही है हवा, सिंक हवा कहाँ करती है तो आप लोग बोलोगे 30 डिग्रीज पे हाई प्रेशर बनता है तो यहाँ पर हवा सिंक करती है, तो क्या वो पोल से आती है? या तो वो 60 डिग्रीज से आती है या तो वो इक्वेटर से आती है, मगर पोल से तो नहीं आती है। इसलिए दिस स्टेटमेंट इज रॉन्ग कि पोल से वो हवा नहीं आती है। And the rising warm air that blows from sub tropical high pressure. अरे सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर तो ये था, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर पे तो हाई प्रेशर है और विंड हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर जाती है, तो सब ट्रॉपिकल पे तो हाई प्रेशर बना है ना कि लो प्रेशर बना है, इसलिए स्टेटमेंट 1 इज इनकरेक्ट। 2 देख लेते हैं। In the polar cell, polar cell कहां बनता है? बोले ये वाला, ये जो, ये जो सेल है हमारा, दिस इज पोलार सेल।
Cold dense air subside near the poles and blows towards the mid latitude as polar easterlies. हाँ भाई, पोल्स पे हवा देखो, यहाँ से एयर राइज करती, यहाँ बना देता हूँ, ये एयर राइज करी, फिर यहाँ मुड़ी और पोल्स पे सिंक करी, फिर पोल से वो मिड लैटिट्यूड की तरफ बढ़ती है। तो बात बिल्कुल सही है। In the polar cell the cold dense air subside near the poles, हाँ at surface, and blows towards the middle latitude as polar easterlies. हाँ, क्योंकि इसको ईस्टर्लीज बोलते हैं, तो ईस्टर्लीज होने के कारण नाम भी बिल्कुल परफेक्ट दिया हुआ। तो second statement is correct. Which of the above is are correct? Only two is correct, only two is given in B, so B is the correct answer of question number 13। Next question देख लेते हैं। असर्शन रीजनिंग, इस टाइप के भी क्वेश्चन यूपीएससी आजकल काफी पूछता है। Consider the following statements. Assertion बोल रहा है the trade wind change their direction in different seasons. Trade winds का मतलब क्या होता है? बोले easterlies, westerlies, polar easterlies, tropical easterlies, prevailing westerlies, ये सब क्या है? These are trade winds. Trade winds की अगर मैं बात करता हूं तो पर्टिकुलरली ट्रॉपिकल ईस्टर्लीज को बोला जाता है ट्रेड विंड्स। वो तो परमानेंट विंड्स होती है, तो क्या वो हर सीजन में अपने डायरेक्शन को चेंज करती है? नहीं, वो तो हमेशा ईस्टर्लीज है, ईस्ट टू वेस्ट ही मूव करेंगी। So trade winds change their direction? No, they do not change their direction in the season. अगर वो सीजन में डायरेक्शन चेंज करेंगी तब तो वो सीजनल विंड्स बन जाएंगी, परमानेंट कैसे रहेंगी? So assertion is wrong. Reason क्या बोल रहा है? Wind experiences Coriolis force due to rotation of earth. हाँ भाई, Coriolis force is due to rotation of earth. और कोरियोलिस फोर्स हमने देखा था किस पे डिपेंड करता है? Coriolis force is function of sine theta. Sine theta मतलब थीटा मतलब यहां पर बताएगा लैटिट्यूड, कि अगर लैटिट्यूड मतलब अगर जीरो डिग्री है तो मतलब sine zero is equal to zero, मतलब कोरियोलिस फोर्स इक्वेटर पे मिनिमम होता है। 90 डिग्री मतलब साइन 90 डिग्री मतलब किसकी बात कर रहा हूं मैं? पोल्स की बात कर रहा हूं। सो मतलब साइन 90, साइन 90 की वैल्यू क्या आती है? मैक्सिमम आती है। सो मतलब Coriolis force is maximum at the poles. और वहां पर हम लोगों ने देखा था जियोस्ट्रोफिक विंड का भी कॉन्सेप्ट आ जाता है। So wind experiences Coriolis force due to rotation of earth, बात बिल्कुल सही है। So assertion is wrong and reason is correct. In the context of the which of the which of these is correct? A is correct, A is correct, A is correct, तो ये तीनों एलिमिनेट हो जाते हैं क्योंकि ए इज इनकरेक्ट। तो मेरा आंसर एक ही बचेगा D, A is incorrect but R is correct. D is the correct answer of question number 14। Next question देखते हैं, question number 15। Consider the following statements. These are known as anti trade winds. They blow in the temperate region. अब किसी विंड के बारे में बात कर रहा है पर बोल रहा है एंटी ट्रेड विंड है, मतलब ट्रेड विंड के अगेंस्ट चलती है। ट्रेड विंड्स क्या होती है तो हमको पता है ट्रेड विंड्स आर ईस्टर्लीज, और वो ईस्टर्लीज कहाँ चलती है तो आप लोग बोलोगे ट्रॉपिकल एरियाज में चलती है। अब ट्रॉपिकल एरियाज में तो ये चल नहीं रही है क्योंकि अगले स्टेटमेंट में इसने खुद नहीं बता दिया कि वो टेम्परेट एरिया में चलती है और ईस्टर्लीज के अगेंस्ट चलती है। वैसे ईस्टर्लीज के अगेंस्ट कौन सी विंड्स चलती है तो आप लोग बोलोगे उसके उल्टा कौन चलती है, वेस्टर्लीज चलती है, क्योंकि ईस्टर्लीज कैसे चलती है, ईस्ट टू वेस्ट चलती है। ईस्टर्लीज ऐसे चलती है और वेस्टर्लीज ऐसे चलती है। ये ईस्ट से वेस्ट जाती है और ये वेस्ट से ईस्ट आती है, तो उसका उल्टा चल रही है, मतलब वेस्टर्लीज की बात कर रहा। फिर भी थर्ड देख लो, they are experienced as warm winds. किसके बारे में बात कर रहा था? Above refers to westerlies. A is the correct answer. Third statement अगर आपको कुछ भी नहीं पता था तो इसकी ज़रूरत भी नहीं थी क्योंकि 1 और 2 से ही आपका आंसर आ जाने वाला था। इवन 1 से भी पता चल जाता आपको। They are Known as anti trade wind. Trade wind का उल्टा कौन चलता है? So easterlies are trade wind, so westerlies are anti trade winds. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 16। Consider the following statement. Statement 1 बोल रहा है in middle latitudes most of diurnal variation in daily weather is caused by advection. Advection का मतलब क्या होता है आप लोगों को पता होगा। एडवेक्शन मतलब होता है horizontal movement, horizontal movement of air. Horizontal movement of air को हम क्या बोलते हैं, एक और नाम से भी जानते हैं, विंड। तो बोलता है विंड के कारण वहां पर ड्यूरनल वेरिएशन होता है। क्या ड्यूरनल वेरिएशन का मतलब क्या होता है कि दिन और रात के टेम्परेचर में डिफरेंस, डे और नाइट के टेम्परेचर में डिफरेंस। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं हमारे यहाँ की बात करूं, हमारे यहाँ की इंदौर की बात करूं, बोले दिन में टेम्परेचर कितना हो जाता है 40 डिग्री सेल्सियस, रात में कितना हो जाता है 30 डिग्री सेल्सियस। तो जब दिन में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ता होगा, हो सकता है वो तो 70-80 पहुंच जाए, पर वो क्यों नहीं पहुंचता? क्योंकि दिन में यहाँ पर बन जाता है लो प्रेशर। अगर जैसे ही इंदौर में लो प्रेशर बनता होगा दिन में, तो तुरंत ठंडी हवाएं उसकी जगह लेने के लिए आ जाती होंगी। सो जब हवा मूव करती है सरफेस पे, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, advection. So most of the diurnal variation क्यों होता है डेली वेदर में? Because of the advection of wind. बात बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि एडवेक्शन के कारण ही तो एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन चलता, तभी तो सरफेस पे विंड मूव करती है। जैसे लो प्रेशर बना, लो प्रेशर बना तो हवा राइज कर जाएगी, तो तुरंत इसकी जगह लेने के लिए दूसरी हवा आ जाएगी। और ये आप लोगों ने ऐसा पढ़ा भी होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर लो प्रेशर बन गया तो यहाँ से एयर राइज कर गई, तो ये सरफेस पे क्या बन गया, वैक्यूम लाइक कंडीशन, तो तुरंत अगल बगल की हवा इसकी जगह लेने के लिए आ जाती है, है ना। तो ये चीज़ आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ चुके हो। दूसरा बोल रहा है in tropical region local winds result out of the advection process. Tropical areas में लोकल विंड एडवेक्शन प्रोसेस के कारण बनती है, बिल्कुल बनती है। ट्रॉपिकल एरियाज मतलब हमारे एरिया ही देख लो, हमारे यहाँ पर लू चलती है। क्यों चलती है? क्योंकि दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। बहुत ज़्यादा गर्मी होने के कारण क्या बन जाता है, लो प्रेशर बन जाता है। लो प्रेशर बन जाता है तो एयर राइज कर जाती है और यहाँ पर वैक्यूम बनता तो दूर से हवा यहाँ आना शुरू हो जाती है। So in tropical region local winds result out of advection process, बात बिल्कुल सही है। Example is loo. Which of the above is are correct? Both of them is correct, so answer is C. So C is the correct answer of question number 16. Next question देखते हैं, question number 17. Consider the following statements. Statement 1 बोल रहा है on a sunny afternoon wind usually blow from land to sea. देख लेते हैं, दिन की बात कर रहा है, सनी आफ्टरनून, तो डे टाइम में क्या होता होगा ड्यूरिंग डे टाइम। ये लैंड ब्रीज और सी ब्रीज के बारे में क्वेश्चन है। फॉर एग्जाम्पल ओके, वाटर को मैं बना देता हूं डार्क ब्लू कलर से। This is water and this is land mass and this is land mass. आपको पता होगा land is made up of rocks. Land किससे बना हुआ रहता है? Rocks. And rocks are poor conductor of heat. तो जब दिन में धूप पड़ती होगी तो ऊपर ऊपर के पत्थर ज्यादा गर्म हो जाते होंगे, क्योंकि नीचे के पत्थरों में हीट ट्रांसफर ही नहीं करते, because rocks are poor conductor of heat. तो दिन में अगर ये लैंडमास गर्म हो जाता होगा तो यहाँ पर क्या बन जाता होगा, लो प्रेशर बन जाता होगा। बट कंपेरेटिवली वाटर पे भी धूप पड़ रही है, लेकिन वाटर अपनी हीट को लोअर लेयर्स को ट्रांसफर कर रहा है, तो कंपेरेटिवली वाटर के सरफेस पे क्या बन जाता है, high pressure. And wind always moves from high pressure to low pressure. ये आप लोगों को मैंने कितनी बार बता दिया है। तो दिन में क्या होता होगा, पानी से हवा जमीन की तरफ चलती होगी तो इसको हम क्या बोलते होंगे, सी ब्रीज, क्योंकि नाम कैसे देते हैं, जहां से उस हवा का ओरिजिन होता है। तो सी से लैंड की तरफ चल रही तो बोलेंगे सी ब्रीज। रात में उल्टा हो जाता है, जमीन अगर गर्म जल्दी होती तो ठंडी भी जल्दी हो जाती है, लेकिन पानी इतनी जल्दी ठंडा होगा क्या, नहीं। तो रात में क्या चलेगी, लैंड ब्रीज, और दिन में क्या चलेगी, सी ब्रीज। तो डे टाइम पे चलती है सी ब्रीज और नाइट टाइम में चलेगी land breeze. On a sunny afternoon wind usually blow from, blow from land to sea, नहीं, दिन में तो सी टू लैंड चलती है, नॉट लैंड टू सी। यहां पर क्या आएगा, sea to the land. So this is incorrect statement. तो पहला गलत हो जाएगा। नहीं समझ में आता है ऐसा डायग्राम बनाओ, इजीली एक मिनट में सॉल्व हो जाता है। On a cold night, cold night की बात कर रहा है, wind usually blow from sea to the land. देखना अगर रात ठंडी है, पानी इतनी जल्दी ठंडा नहीं होगा, लेकिन दिन में जमीन बहुत जल्दी ठंडी हो जाएगी। देखना ये this is water, cold night है तो जमीन बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाएगी। अगर जमीन ठंडी हो जाएगी तो यहाँ पर बन जाएगा हाई प्रेशर। पानी इतने जल्दी ठंडा नहीं होगा तो पानी पे क्या बना रहेगा, लो प्रेशर। तो बिल्कुल जमीन से पानी की तरफ विंड चलेगी, मतलब लैंड ब्रीज चलेगी, है ना, लैंड ब्रीज चलेगी यहाँ पर। So on a cold night wind usually blow from sea to the land, नहीं लैंड टू द सी चलेगी। अब उल्टा दे रखा तो दोनों जगह गलत है। Which of the above is are correct, both of them are incorrect, so answer is D. So D is the correct answer of question number 17। Next question देखते हैं, question number 18। With reference to changes in atmospheric pressure consider the following statements. Atmospheric pressure के ऊपर क्वेश्चन है, देख लेते हैं, स्टेटमेंट 1 पढ़ते हैं। The weight of column of air contained in unit area from mean sea level to the top of atmosphere is called atmospheric pressure. बिल्कुल करेक्ट डेफिनेशन है एटमॉस्फेरिक प्रेशर की। क्या बोल रहा है वो भी मैं बता देता हूँ। The weight of column of air, for example this is surface. बोले इस पे अगर मान लो मैं एक ये कॉलम ऑफ एयर ले लेता हूँ, तो बोले इसका सरफेस से लेके टॉप तक इसमें कितना वेट है उसी को हम क्या बोलते हैं, we call it atmospheric pressure. क्या बोलते हैं हम उसको, atmospheric pressure. This is the correct definition of atmospheric pressure. दूसरा बोल रहा है it cause, its cause can be explained by expansion of air when it is heated and its compression when it is cold. बात बिल्कुल सही है, जब हवा को गर्म करोगे तो एक्सपांड करती है, इसलिए इक्वेटर पे एटमॉस्फेयर ज्यादा हाइट तक है, पोल्स ठंडा है तो एटमॉस्फेयर कम हाइट तक है। इसलिए हम जब भी डायग्राम बनाते हैं, मान लो ये बीच में क्या है मेरा इक्वेटर, यहाँ पर है साउथ पोल, यहाँ पर है नॉर्थ पोल। बोले एटमॉस्फेयर कहाँ तक है, तो हम कुछ ऐसे ही डायग्राम बनाते हैं ना हमेशा। क्यों? क्योंकि इक्वेटर पे वो अराउंड 18 किलोमीटर्स तक है, पोल्स पे वो अराउंड 8 किलोमीटर्स तक है। ऐसा क्यों? क्योंकि पोल्स हमारे ठंडे हैं, ठंडे हैं तो एयर कंप्रेस हो जाती है तो ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाती है। सो ये वाला स्टेटमेंट करेक्ट है। थर्ड बोल रहा है changes in atmospheric pressure are responsible for the maintenance of constant temperature around the globe. बात बिल्कुल सही है, इक्वेटर गर्म है तो यहाँ पर लो प्रेशर बनता है, पोल्स ठंडे हैं तो वहां पर हाई प्रेशर बनता है, and wind always move from high pressure to low pressure. इसलिए कोई भी एरिया बहुत ज्यादा गर्म नहीं होता, जबकि tropical areas are the net हीट गेनर, उनके पास ज्यादा हीट आती है, और poles are the net heat loser, उनके पास बहुत ज्यादा हीट चली जाती है क्योंकि बहुत कम हीट आती है। तो पोल्स को तो बहुत ठंडा हो जाना था और इक्वेटोरियल एरियाज को बहुत गर्म हो जाना था। ऐसा क्यों नहीं होता? क्योंकि जब इक्वेटर गर्म होता है तो वहां लो प्रेशर बनता है, लो प्रेशर हाई प्रेशर की विंड्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है और कांस्टेंट टेम्परेचर अर्थ पे बनाए रखने की कोशिश करता है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी मेरा करेक्ट है। This is the general pattern of circulation of wind, atmospheric circulation जिसको हम बोलते हैं। How many of the statement given above are correct? All the statement are correct, so answer is 3, all correct, that is C. So C is the correct answer of question number 18. Okay, next question के पहले मैं आपको फ्रेंड्स बता देता हूं, अगर आप लोग भी upsc और एमपीपीएससी का न्यू बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, that too at rupees four thousand five hundred only, तो आप हमारी इस Application PERSEVERANCE IAS को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर प्री प्लस मेंस का कंप्लीट इंटीग्रेटेड बैच आपको मिलेगा विद 1 ईयर वैलिडिटी। अगर ये वीडियो पसंद आया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि यूट्यूब इस टाइप की और वीडियोस आप लोगों को दिखाए। कुछ डेमो वीडियोस वगैरह के लिंक ऑलरेडी अपने चैनल पे अवेलेबल हैं, आप उनको देख सकते हैं। आई होप आपको ये सारे लेक्चर्स पसंद आए होंगे। Thank you for watching this video, have a nice day.